दोस्तो नमस्कार जैस्त्री किष्णा जैस्त्री राधे धनू रासीफल जून 2020 जून का महिना कैसा बीतेगा धनू रासीचे ब्यक्तियों के लिए मासिक रासीफल लेकर आये हैं धनू रासीफल जानेंगे जून महिने का सबसर पहले वो नई दर्सक जो हमारे इस रासी फल को पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दें कि हमारा यह रासी फल चंद रासी के आधार पर होता है तो इस रासी फल को चंद रासी के अनुसार देखें वसोने अब हम जानते हैं जून महीने की ग्रह स्थितियों पर एक नज़र डालते हैं फिर उसके बाद में आपको बताएंगे आपके रासी फल के वारे में चंद्रमा आपकी रासी में स्थापित कर देते हैं क्योंकि ये चंद्रासी के अनुसार रासी फल होता है धनू रासी में केतू का गोचर जारी रहेगा आपकी ही रासी है आपकी रासी में केतू का गोचर जारी चल रहा है और ये मकर रासी में सनी और गुरू की यूती बनी रहेगी गुरू रासी परिवर्तन भी करेंगे 29 जून को ये धनू में बापसी करेंगे घर बापसी साथी मंगल का गोचर कुम्ब रासी में रहेगा 18 जून तक उसके बाद ये मीन रासी में प्रवेस करेंगे सुक्र और सूर्य का गोचर ब्रसव रासी में रहेगा 14 जून को रासी परिबरतन होगा सूर्य का सूर्य मितुन रासी में प्रवेस कर जाएगे राहू और बुद्ध का भी गोचर मितुन रासी में जारी रहेगा तो आईए दोस्तों ये ग्रह स्थितियां थी जून महीने की और इनी ग्रह स्थितियों के आधार पर हम आपको बताएंगे आपके रासी फल के बारे में तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्वास्त की स्वास्त में यहाँ पर देखा जाए तो आपके स्वास्त में कुछ बिसेश दिक्कत नहीं होगी स्वास्त आपका सामान ने रहेगा क्योंकि आपके रासी में केतु का संचन जारी है आपका स्वास्त पहले से कुछ खराब श्तितियां थी मानसिक तनाव आपके साथ चल रहा है वो आपका काफी समय से चल रहा है कि आपको मानसिक असांती है और काफी रोग इत्यादी आपके बहुत दिनों से चल रहे हैं लेकिन ये रोग तो आपके अभी लगबग कुछ समय तक चलेंगे आपके सितंबर तक लेकिन इस महीने इनमें कुछ न कुछ राहत देखने को मिलेगी अब यहाँ पर रोग की बात आती है तो यहाँ पर एक बात जरूर है कि सुक्र आपकी रासी से सश्ठस्त हैं और सश्ठेस भी हैं तो यहाँ पर देखा जाएगा कि आपको ज़्यादा भोग करना रोग की ओर ले जा सकता है ज़्यादा भोगी बनेंगे तो रोगी बना सकता है यह सुक्र यहाँ पर आपको ऐस्वारे का भोग, लक्जरी लाइफ का भोग, या आपके हैं संभोग या सारेरिक भोग कैसे भी देखा जाए, तो यहाँ पर अगर आप ज़्यादा ही आलस्य में डूबते हैं, या ज़्यादा संभोग में डूबते हैं, या ज़्यादा मनोर पर कैसे भी अपना मनोरजन करते हैं तो उससे आपकी आँखों पर और माइंड पर प्रभाब पड़ेगा और उससे क्या है आपको मानसिक तनाब होने लगेगा ये इंटरेटेंडमेंट क्योंकि सुक्र से ही देखा जाता है साधी साथ अगर अभी आप देख रहे होंगे कि भोग की और अग्रसर जादा हो रहे हैं तो अगर भोग आप करते हैं संभोग की बात करूं में तो सारे रिक भोग इत्यादी संभोग करते हैं आप अपने पार्टनर के साथ या फैर इत्यादी में भी तो जादा अगर करेंगे क्योंकि जादा भोगी व्यक्ति रोगी बन जाता हैं, तो ऐसी स्तिती में आपको रोग दे सकता ही यह सुक्र शाथ ही झे ज़ादा ही किसी भी चीज का सौक करेंगे तो इससे भी आपको तनाब हो गाई तो यह स्वास्त की स्तिती है स्वास्त में पैसे ठीक स्तितीयں रहेंगी सामाने रहेंगी जैसी चल रहे हैं लेकिन अगर ज़्यादा भोगी बनते हैं चाहे वो किसी भी प्रकार से हो तो आपको रोग हो सकता है अब अगर हम बात करें धन के संचय की तो यहाँ पर धन की स्थिति बहुत अच्छी है सनी की स्थिति काफी धनलाव की स्थितियां बनाती होई नजर आएगी यह आपकी एक तरह से यह भी कह सकते हैं कि आपकी द्धन की कमाई होगी वो एक गलत तरीके से हो सकती है आप कही से रिस्वत लेकर के आप अपने कारे चितर में कैसे भी अलग-लग तरीकों से टेवल के नीचे वाला धन यानि कि हर प्रिकार से आपका जो धन होगा वो दूसित धन कहा जाएगा जहां तक है क्योंकि आप ऐसे कारे करेंगे या आप से होंगे ऐसे कारे जैसे आपका दूसित धन आपके पास में अधिक मात्रा में आएगा तो यानि यहाँ पर कमाई के मात्रा बहुत अधिक दिखती है चोरी, डखेती, सटा, लाटरी इनकी यहाँ पर जदा आपके अंदर सोच जाधा हो जाएगी तो सटा लाटरी, चोरी, डखेती इन चीजों से धन का अर्जन आप जादा ही जादा करेंगी अब डखैती किसी भी प्रकार की हो सकती है डखैती का मतलब यह है चोरी का मतलब यह है कि आपको सरकारी काम करते हैं आप सरकारी अधिकारी हैं और वहाँ पर जा करके आप कैसे भी किसी का भी सरकार ने जंता को कुछ भी दिया और आप वहाँ पर जाके उनका हक खा रहे हैं तो ऐसे हो जाता है ये भी चोरीड कहती का तो इस प्रकार से इसका भी फल आपको प्राप्त होगा तो यहाँ पर धन की स्थिती बहुत अच्छी कही जाएगी लेकिन ये धन अच्छा नहीं है बिलकुल अच्छा नहीं है अगर इसे आप ज़्यादा से ज़्यादा आपके जो परेडाम स्वास्त के जिस परकार से आपका स्वास्त काफी समय से ज़्यादा तर खराब अगर चल रहा है काफी आपके छोटे भाही बैनों से आपको सहयोग दिलाएंगे आपके अंदर मनुवल बढ़ाएंगे और साथी साथ आप हर कारेचेत्र में अपने कारेचेत्र में और हर काम में बहुत ही मन लगाएंगे और यहाँ पर देखा जाएगा कि आप निष्चती एक उमंग के साथ में अपने कारे को कर रहे है यहाँ पर अनुसासन भी आपके अंदर बहुत कुछ होगा और आपके छोटे भाही बेनों में भी आप से ज़्यादा अनुसासन देखने को मिलेगा मंगल की चतुरत द्रश्टी सस्टम भाग पर पड़ेगी तो यहाँ पर यह भी देखा जा सकता है कि आपको मंगल करज त्यादी लेने के लिए बात दिकरें लेकिन एक बात में से इस ध्यान रखना होगा कि करज देना बिलकुल नहीं है अगर करज दे दिया आपने तो यहाँ पर आपको करज लेने में बड़ी समस्या बापसी नहीं होगा ऐसा मैं कह सकता हूँ परन्तु जादा तर यही देखा जाता है कि 99% ऐसा धन बापस नहीं आता है तो मंगल की जो चतरत रष्टी है यह 18 जून तक पड़ेगी 18 जून तक का जो समय है इसमें आप किसी को अपना पैसा ना दें वही आपके लिए स्रेष्ट है आगे बढ़ते हैं तो आपके बता दें कि यहां पर माता के स्वास्त में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है माता के स्वास्त में अगर कोई दिक्कत चल रही थी उसमें भी आपको निश्चिती लाब मिलेगा देखा जा सकता है कि आपके कोई भी किसी प्रकार से आपके द्वारा जो कारे किये जा रहे हैं उनसे माता आपकी मां रोक टोक कर सकती है कुछ जिम्मेदारियों को अपनी जिम्मेदारियों को समझते हुए आपको समझाने का कारे कर सकती है सही मार्ग दर्सन भी आपकी मा के द्वारा आपको मिलेगा यहाँ पर आप बिद्यारतियों की बात करें तो बिद्या धन की प्राप्ति होने वाली आपको बिद्यारतियों की बिद्यारति में बहुत जादा उमंग एक पढ़ाई की उमंग जागेगी तो यहाँ पर पढ़ाई में आपका मन अधिक से अधिक लगाने के आप प्रैत्न करेंगे लगेगा नहीं फिर भी आप प्रैत्न करेंगे और प्रैत्न करेंगे तो रिष्चेत आपको सफलता मिल जाएगी मंगल आपके चत्रत भाव में जैसे ही 18 जून के बाद में जाएंगे तो यहाँ पर आपके लिए काफी अच्छी स्तितियां बनेंगी और पढ़ाई के लिए आप और भी जादा मन लगाएंगे और सबसे बड़ी बात है यहाँ पर देखा जाएगा कि जो लोग सेना इत्यादी की आर्मी फोर्सेस की या किसी प्रकार की इंटर्व्यू की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए काफी समय हितकारी होगा और पढ़ाई में आप बहुत कुछ अपना जो कॉम्पीटिशन है किसी से उसे बहुत अच्छी तरीके से निभाएंगे और अपने साथियों को पीछे करते जाएंगे और हमेशा आगे बढ़ते चले जाएंगे इस महीने में अगर हम यहाँ पर प्रेम संबंदों की बात करें तो प्रेम संबंदों में निश्चेती थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है थोड़ी परियसानिया हो सकती है आपका पार्टनर आपसे थोड़ा सा मनमटा आपकी इस्तिती बना सकता है ऐसा लगता है आपको और ऐसा हो सकता कि आपको ऐसा लगे कि आपका पार्टनर थोड़ा अलग ही मोड ले रहा है उसके बिचार परिवर्तित हो रहे हैं ऐसा आपको लग सकता है साथी अब यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक प्रॉब्लम एक समस्या आपके साथ में आ सकती है मैं आपको एक बात बिस टेलीविजन चैनल पर तो पॉजटिव भी बताते हैं तो उन्हें सुना कीजिए मैं नेगेटिव पॉजटिव जो होता है सत्य बताता हूं अगर आपको नेगेटिव यानिकि सत्य को सुनने की छमता नहीं है तो आप कृपया करके हमारे चैनल के नाम को अच्छी तरीके स पढ़ लें यहाँ पर ना आया करें क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसी चीज नहीं मिलेगी जिस से कि आप दिग भ्रमित हों और आपके अंदर ये जूटा दिलासा आ जाए आपके अंदर उमंग जाग उठे कि आप तो अच्छे दिन आ जाएंगी जो होगा यथार्त बताया ज समस्त्या यह है कि यहाँ पर एक इस्त्री या खूबसूरती चीजों से आपको प्रॉब्लम हो सकती है यहाँ पर मैं यहाँ पर प्रॉब्लम काफी है जो मैं गिना रहा हूं सबसे बड़ी समस्त्या आप किसी इस्त्री के द्वारा प्रताडित की जा सकते हैं कोई इस्त्र उनकी कमी बहुत ज़्यादा ही सताए ब्यूटी पालर से संबंदित काम करते हैं तो उसमें भी प्रोब्लम आपको तरह तरह की प्रोब्लम आती रहे हैं यहां पर आप ये भी देख सकते हैं कि कोई भी चीज आपको आकरसित करती है जो चीज आपको आकरसित करती है चाये वो कोई भी व्यक्ति हो बहुत सुंदर व्यक्ति आदमी हो औरत हो या कोई भी ऐसी सामगरी हो जो बहुत ही दिखने में आकरसित लगती हो आपका मन खीचती हो अगर चार लोगों के बीच में भी व्यक्ति खड़ा है और आपका मन खीच रहा है तो समझ लीजे वो व्यक्ति आप ही नुकसान दायक हो सकता है उससे रिस्ते बनाना आपके लिए बहुत ज्यादा नुकसान दायक हो सकते हैं ये आपको तब पता चलेगा जब वो नुकसान आपका कर देगा हमारा काम है आपको सापधान करना तो सापधान रहिएगा निस्फिकरो जाईएगा साथी दोस्तों आप दामपत्य जीवन की बात कर लेते हैं तो दामपत्य जीवन में यहाँ पर निश्चती परेशानी आएगी दामपत्य जीवन में मतवेत की स्थितियां रहेंगी और खास कर यहाँ पर 14 जून तक जो स्थितियां रहेंगी वो ठीक रहेंगी लेकिन उस 14 जून के बाद में जो इस्तितियां बनेंगी वो इस्तितिया आपके लिए परेसानी खड़ा कर सकती है परेसानिया कुछ इस प्रकार होंगी कि मतबेद कलय की इस्तिति बंती नजर आए और बात बात में चिड़ चड़ापन आपके पार्टनर के द्वारा कुछ ऐसे सब्द बोले जाएं जो आपको अप्रिय लगें और उन पर आप जो अपना रियक्शन करें तो उससे आपको हो सकता है कि छोटी मुडी प्रॉब्लम हो जाए तो इससे कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है छोटा मूटे जो कलय रूपी घर में आजकल चलता रहता है उसी प्रकार से छोटी मूटी समस्तिया आएगी उसे अगर आप बहुत ही सांती से और मन को संतलित करके चलें तो कोई समस्तिया नहीं आएगी उसे आप सुल जा पा अगर यहाँ पर हम आपको भागे की बात करें तो भागे का सहयोग आपको मिलता हुआ कम नजर आएगा आपको ऐसा लगेगा कि किसमत आपकी साथ नहीं दे रही है ऐसी स्तितिया आपके साथ में बनेंगी लेकिन यहाँ पर आपका कोई भी कारे अगर बनने वाला होगा य जिम्मेदार इंसान पूरी तरेके से अपनी जिम्मेदारियों की चिंता भी करते नजर आएंगे। जिम्मेदार इंसान पूरी तरेके से नजर आएंगे। साथ अगर करियर की बात करें तो करियर में भी कुछ खास बिसे नहीं कहेंगे। अगर हाँ ये जरूर है कि आप इस समय को अगर बहतर बनाते हैं अपने अंदर बहुत सारी उमंग और इस समय को ब्यर्थ ब्यतीत नहीं करते हैं। आप इस समय का यूज सही अगर कर लेते हैं आप आर्मी इत्यादी की तैयारी करते हैं या किसी भी प्रिकार की नोकरी की तैयारी करते हैं। तो उसमें आपको आगे जाके जो आप यहाँ पर अपना बीज बोएंगे उसका पेड़ इसका पौधा बनेगा आगे चलके और उसको आपको फल खाने को मिलेगा। तो तरीके से काम करिए और मेहनत में लगे रहिए। खाली बैठने में कुछ नहीं रखा है। धनलाब की स्थितियां सामान नहीं रहेंगी, यहाँ पर कोई स्थितियां नहीं है। खास कर यहाँ पर देखा जाएगा कि आपको करज इत्यादी लेना पड़ सकता है, बहुत ऐसी स्थितियां बन सकती है। अब हम बात कर लेते हैं अपाय की, दोस्तों अपाय क्या करना है आपको, अपाय को जो की بहुत ही सांधार अपाय आपके लिए देवगुरु ब्रहसपत्त्ती के मंत्र का जब कर सकते हैं आप, या अपने दीख्षा ले रखी है, गुरु दीख्षा का मंत्र जो दिया था उस देवाय इस मंत्र का जब करिएगा आपको अधिकादिक लाब होगा और आपके मन को जो असानती मिल रही है उससे भी आपको निस्चेदी छुटकारा मिलेगा तो दोस्तों यह था जून महीने का रासी फल आसा करते हैं आपको यह रासी फल पसंद आया होगा पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए साथ ही अपनी दोस्तों के साथ सेयर कीजिए चैनल पर नए आया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाही लीजिए और दोस्तों अगर आप हमसे जन्मकुंडली दिखवाना चाहते हैं आप अगर पेमेंट देने में हमारी फीस द देने के लिए पैसे नहीं है तो आप हमारी फेस्बुक पेज को फॉलो कर सकते हैं वहाँ पर आप हमसे निसुल्क जन्मकुंडली के सवाल पूछ सकते हैं हम जब फेस्बुक पर लाइव आएंगे तब आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो फेस्बुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में है उसे जरूर फॉलो कीजेगा और अपने दोस्तों को भी इनवाइट कर दीजेगा तब ही आपको जल्द से जल्द हम आपके लाइव बात कर पाएंगे बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों नमस्कार